हेलो दोस्तों, welcome to Veenaaz kitchen. आज मैं आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनने वाली कटहल की मसालेदार सब्ज़ी की रेसिपी लेकर आई हूँ। इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने एक किलो एकदम ताज़ा कटहल लिया है। इस कटहल को हम सबसे पहले हाथों में सरसों का तेल लगा लेंगे और अच्छी तरीके से कट कर लेंगे। तो इसे सबसे पहले मैंने बीच से कट कर लिया है और ओपन वाले भाग पे इस तरीके से नींबू का रस हमें लगाना है ताकि ये हमारे हाथों में ज़्यादा न चिपके। तो जैसे जैसे कट करते जाएंगे उस भाग में हमें नींबू को लगाते जाना है। तो ये देखिए, हमने इसे इस तरीके से कट कर लिया है। अब हमें इसके नीचे का छिलका रिमूव करना है और कटहल के ऊपर में जो डंठल होती है उसे भी हमें थोड़ा सा हटा देना है। इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। इस कटहल को कट करने में बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं लगी है, ये बहुत ही ज़्यादा नरम कटहल था। तो सारे कटहल को हमने कट कर लिया है। अब आधा किलो कटहल मैंने लगभग सब्जी बनाने में इस्तेमाल किया है। तो एक कुकर में हमने कटहल ले लिया, इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और बिल्कुल थोड़ा सा नमक और ढक्कन लगाकर हाई फ्लेम पे एक सीटी आने तक के सिर्फ पकाना है। हमें इसे ओवर कुक बिल्कुल भी नहीं करना है। जब तक कटहल बॉईल होता है हम बाकी तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने तीन बड़े साइज़ के प्याज लिए हैं, दो मीडियम साइज़ के टमाटर, पंद्रह से बीस लहसुन की कलियाँ, चार हरी मिर्च और दो इंच अदरक का टुकड़ा लिया है। प्याज को हमें बारीक बारीक चॉप करना है और आधे प्याज का इस्तेमाल हम इसकी ग्रेवी बनाने के लिए करेंगे। तो यहाँ हमने एक मिक्सर ग्राइंडर लिया है, इसमें मिर्ची, अदरक, लहसुन और टमाटर को हम रफली कट करके डालेंगे ग्रेवी बनाने के लिए। इसके साथ ही हम कुछ मसाले भी इस्तेमाल करेंगे। तो सबसे पहले आधा चम्मच जीरा, काली मिर्च आठ से दस लेंगे। इसके साथ लेंगे एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का, एक बड़ी इलायची और एक हरी इलायची, एक बड़ा चम्मच खड़ी धनिया लेंगे और आधा प्याज इसमें हम कट करके डालेंगे। अब इसे हमें एकदम बारीक नहीं पीसना है, थोड़ा दरदरा ही रहने देंगे मसाले को। तो मसाला तैयार है। इसमें मिलाएंगे हम आधा चम्मच हल्दी का पाउडर, एक बड़ा चम्मच मिलाएंगे धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच मिलाएंगे किचन किंग मसाला, साथ ही इसमें एक चौथाई चम्मच काली मिर्च और जीरा का पाउडर मिलाएंगे। एक बड़ा चम्मच हम इसमें मिलाएंगे कश्मीरी लाल मिर्च। सभी को अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे और kathal ki sabji का मसाला एकदम तैयार है। कटहल भी हमारा बॉईल हो गया है, तो इसे अच्छी तरीके से छान लेंगे। ये देखिए, बिल्कुल भी ओवर कुक नहीं किया है हमने। अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो एक पैन में हमें तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल लेना है। सरसों के तेल में ये सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बनकर तैयार होती है। धुआं आने तक तेल को गर्म करेंगे और इसमें बॉईल किया हुआ कटहल हम डालेंगे। अगर कटहल बहुत ज़्यादा बॉईल होगा तो अच्छी तरीके से फ्राई नहीं होगा, इसलिए हमें सिर्फ एक सीटी ही लगानी है। इसके बाद ये देखिए कितने अच्छे तरीके से कटहल जो है एकदम गोल्डन ब्राउन हो गया है और एकदम अच्छी तरीके से पक चुका है, एकदम सॉफ्ट हो गया है। इसे हम अलग निकाल लेंगे और उसी कढ़ाई में हम दो बड़े चम्मच तेल और मिलाएंगे।
तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा, चुटकी भर हींग और कटे हुए प्याज को इसमें डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक तेज पत्ता। अब प्याज में हम नमक डालेंगे ताकि ये जल्दी से पक जाए और इसे लगातार चलाते रहेंगे मीडियम फ्लेम पे जब तक ये हल्का गुलाबी रंग गोल्डन ब्राउन कलर का नहीं हो जाता है। ये देखिए प्याज बहुत अच्छी तरीके से भुन गया है, एकदम सॉफ्ट हो गया है। अब हमने जो मसाला तैयार किया था उसे इसमें डालेंगे। तो इसमें सारे मसाले कच्चे हैं, इसीलिए मसाले की भुनाई हमें बहुत अच्छे से करनी है। इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लेंगे ताकि मसाला जो है अच्छी तरीके से प्याज के साथ मिक्स हो जाए। और बस अब हम इसे अच्छी तरीके से पकाना है। तो इस मसाले को कम से कम 10 से 15 मिनट भूनने में हमें लगेंगे। मसाले में हम अच्छी तरीके से थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे और अच्छे से तेल ऊपर आने तक के हमें मसाला पकाना है। ढक ढक कर आप चाहे तो इसे पका सकते हैं, बीच-बीच में चलाते रहें ताकि मसाला चिपके ना। और जब तक तेल ऊपर नहीं आता है और सारी चीज़ों की अच्छी खुशबू नहीं आने लगती है, सारी कच्ची स्मेल नहीं चली जाती है, तब तक हमें मसाले को पकाना है। तो आप देख सकते हैं मसाले में से तेल ऊपर आने लगा है और अच्छी तरीके से भूनकर एकदम तैयार हो गया है। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अब हमने इसमें भुना हुआ कटहल डाल दिया है और अच्छी तरीके से इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। नमक हमने पहले भी ऐड किया है तो अपने स्वाद के अनुसार डालें। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे और इसे हम अच्छे से पकाएंगे। ऐसे तो कटहल पूरी तरीके से पका हुआ है, पर फिर भी इसे और ज़्यादा सॉफ्ट करने के लिए हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे भी ढककर हमें पका लेना है। तो कटहल जो है पकने में थोड़ा ज़्यादा समय लेता है और हमने बहुत ज़्यादा बॉईल नहीं किया था, इसीलिए इसे हम ढक ढक कर पकाएंगे ताकि ये एकदम अच्छी तरीके से मसाले अंदर समा जाएं इसमें। अगर आप कटहल सूखा खाना पसंद करते हैं तो इसी तरीके से कटहल बनाइए। इस पे थोड़ा सा कसूरी मेथी और हरा धनिया डालिए और सूखा कटहल बनकर बिल्कुल तैयार है। बट मैं यहाँ पर ग्रेवी वाला कटहल तैयार कर रही हूँ। तो अब मैं इसमें डेढ़ कप गर्म पानी डालूँगी। गर्म पानी डालना बहुत ज़रूरी है, इससे इसका स्वाद जो है वो बना रहेगा। पानी डालने के बाद अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे और अब हम इसे ढक कर कम से कम पाँच से दस मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। ढक्कन हटाकर बीच में हमें चलाते रहना है और ये देखिए क्या रंगत आई है। थोड़ा सा कसूरी मेथी डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर से ढककर हम सिर्फ दो मिनट के लिए इसे पका लेंगे। हमारा kathal masala एकदम बनकर तैयार हो गया है, बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है। ऊपर से अब डालेंगे इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया। तो masala kathal बनकर बिल्कुल तैयार है। गर्मा गर्म चावल के साथ खाइए या रोटी के साथ, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगा। तो मेरी अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को Like share करें, चैनल पर नए हैं तो subscribe करना ना भूलें। ऐसी और मसालेदार रेसिपी देखने के लिए बने रहिए Veenaaz Kitchen के साथ। धन्यवाद।